नमस्कार, Omega Open Course में आपका स्वागत है। इस साल टेंथ से इलेवेंथ जा रहे स्टूडेंट्स के लिए ये पहला वीडियो है। Physics का पढ़ाई करना कैसे है, इसका बेसिक आइडिया इससे पहले एक वीडियो में दिया जा चुका है, उस वीडियो को आप देख लें। वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो Physics स्टार्ट करने से पहले थोड़ा बहुत ट्रिग्नोमेट्री बना लो। ट्रिग्नोमेट्री स्टार्ट करने के लिए सबसे अच्छा बुक आर एस अग्रवाल है, स्पेशली प्रेजेंट सिचुएशन में जब एक्सटर्नल गाइडेंस मिलना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, सब लोग लॉकडाउन में बंद हो, तो आर एस अग्रवाल का बुक काफी सिंपल है, खुद से उसको बनाया जा सकता है, उसमें एक्सटर्नल गाइडेंस की जरूरत नहीं है। आर एस अग्रवाल से ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर स्टार्ट करो और सब मल्टीपल एंगल्स तक उसको एक बार बना लो। इसके बाद थोड़ा और अच्छे से ट्रिग्नोमेट्री समझना है तो एस एल लोनी या के C Sinha. S L Loni standard book है, दुनिया भर में बनाया जाता है। K C Sinha more local book है, पर बना सकते हो। दोनों में क्वेश्चन का कलेक्शन ठीक है। उतना करने के बाद Physics में जो रिक्वायरमेंट है मैथमेटिक्स का, स्पेशली शुरुआती चैप्टर्स में जो ट्रिग्नोमेट्री का रिक्वायरमेंट है वो तुम्हारा कवर हो जाएगा। बुक्स के लिए रेसनिक हेलिडे वॉकर बेस्ट बुक है इसको समझने के लिए, पर रेसनिक हेलिडे वॉकर से समझने में स्टूडेंट्स को परेशानी होती। तुम रेसनिक हेलिडे वॉकर से चैप्टर को पढ़ो, क्वेश्चंस को बनाओ। अगर 60-70% ऑफ द क्वेश्चन खुद से बना पा रहे हो तो ठीक है, अगर उतना क्वेश्चन खुद से नहीं बन रहा है तो एक बार एनसीईआरटी बेस्ड कोई भी बुक, एबीसी हो, प्रदीप हो, कॉम्प्रिहेंसिव हो, उस बुक से थोड़ा सा चैप्टर को बना लो, कुछ क्वेश्चन सा बना लो। इसके बाद फिर वापस रेसनिक हेलिडे वॉकर पे आओ। एबीसी या एनसीईआरटी बेस्ड कोई भी बुक तुम्हारे कंपटीशन के रिक्वायरमेंट को सोल्व नहीं करता है, तुम्हारे कंपटीशन के रिक्वायरमेंट को पूरा नहीं करता है। कंपटीशन के लिए जो कॉन्सेप्ट चाहिए वो एनसीईआरटी बेस्ड बुक से नहीं मिलेगा, उसके लिए तुमको रेसनिक हेलिडे, H. C. Verma ये सब बुक बनाना पड़ेगा, वो कंपलसरी है। पर शुरुआत के लिए तुम उसको यूज कर सकते हो जस्ट एज ए बिगिनर। शुरुआत के लिए तुमको जो रिक्वायरमेंट है वो थोड़ा बहुत उसे पूरा हो जाता है, थोड़ा बहुत तुमको कॉन्फिडेंस दे देता है। जब तुम रेसनिक हेलिडे वॉकर से बना रहे हो तो उसमें हर एक टॉपिक के बाद चेक पॉइंट करके दिया हुआ है, कोशिश करो चेक पॉइंट का आंसर खुद से देने का। और अगर तुम चेक पॉइंट का आंसर नहीं दे पा रहे हो तो जो इससे पहले का टॉपिक अभी अभी तुम पढ़े हो उसको एक बार फिर से पढ़ो। जो टॉपिक तुमको बताया जा रहा है चेक पॉइंट का क्वेश्चन उसी टॉपिक से है, और वो ये चेक करने के लिए है कि तुमको टॉपिक समझ में आया या नहीं। इसके बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का कलेक्शन रेसनिक हेलिडे का बहुत अच्छा है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए तुमको पेपर पेन का जरूरत नहीं होगा। चैप्टर तुम समझे हो, तुम उसका जवाब दे सकते हो। अगर जवाब नहीं दे पा रहे हो तो चैप्टर में अभी बहुत कुछ समझना बाकी है।
जो न्यूमेरिकल्स है उसमें रेसनिक हैलिडे वॉकर में ऑड नंबर क्वेश्चंस का आंसर होगा, इवन नंबर क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया होगा। इंडियन स्टूडेंट्स के लिए ये थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है क्योंकि हम लोग को बचपन से आंसर देखने का आदत होता है। पर इस बात को समझो कि जब तुम एग्जाम दे रहे होगे वहां पे आंसर नहीं होगा। तुम्हारे अंदर इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि तुम्हारे द्वारा लाया गया आंसर सही है, ये तुम समझ सको, तभी तुम एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर पाओगे। तो शुरुआत में एक क्वेश्चन का आंसर होना एक का नहीं होना स्टूडेंट्स के लिए प्रॉब्लमेटिक है, बट ट्रस्ट मी एग्जाम आते आते ये रेसनिक हैलिडे का ये स्ट्रेटजी बहुत काम का है, तुम्हारे अंदर कॉन्फिडेंस आ जाता है जो एग्जाम में काफी हेल्पफुल है। H C Verma बुक का जहां तक सवाल है, अभी शुरुआत में तुम H C Verma बुक नहीं बना पाओगे। H C Verma का जो Chapter 3 है उसमें motion in one dimension, projectile motion, vector, ये तीनों मिलाकर दिया हुआ है। तो जब तक ये तीनों चैप्टर तुम्हारा कवर नहीं है H C Verma नहीं बनेगा या H C Verma बनाने में ज्यादा दिक्कत होगा। तो H C Verma तुम तब बनाओ जब प्रोजेक्टाइल Motion तक एटलीस्ट या रिलेटिव Motion इन टू डायमेंशन तक तुम रेसनिक हैलिडे से बना चुके हो, तब H C Verma बनेगा। ऐसा नहीं है कि H C Verma का क्वेश्चन डिफिकल्ट है, इट्स जस्ट कि उसके एक चैप्टर में ढेर सारा चैप्टर एक साथ मिलाकर रखा हुआ है। फाइनली इस बात को समझो कि शुरुआत में दिक्कत होगा। तुम अगर कोई भी ऐसे एग्जाम का तैयारी कर रहे हो जिसमें 10 लाख 15 लाख स्टूडेंट अपीयर होते हैं, 10,000 स्टूडेंट सेलेक्ट होते हैं, वो exam by its nature difficult होना है। तो तुम उसका पढ़ाई जब करोगे तुमको परेशानी होगा। परेशानी से न तो हम लोग घबराते हैं न डरते हैं। सारे स्टूडेंट्स को परेशानी होता है। जो स्टूडेंट एग्जाम में बहुत अच्छा करते हैं उनको भी परेशानी होता है और जो स्टूडेंट नहीं पढ़ते हैं उनको भी परेशानी होता है। तो परेशानी से भागने का कोई मतलब नहीं है। दिक्कत होगा, पहला बार में सब कुछ नहीं समझ में आएगा। जो पोर्शन समझ पा रहे हो ठीक है, जो नहीं समझ पा रहे हो उसको मार्क करके रखो, टिक करके रखो और उस पर अगेन एंड अगेन आते रहो। न्यूमेरिकल जब बना रहे हो कोशिश करो उसको खुद से बनाने का। अगर नहीं बनता है उसको टिक लगा के रखो, एक दो घंटा बाद उसको फिर से ट्राई करो, फिर नहीं बनता है तो अगले दिन फिर से ट्राई करो, और इसके बाद भी तुमसे नहीं बन पा रहा है तो तुम फिर सॉल्यूशन अगर कहीं अवेलेबल है तो देख सकते हो। जो लोग Medical के हो, तुम्हारे एग्जाम का स्टैंडर्ड रेसनिक हैलिडे H C Verma के स्टैंडर्ड के बराबर ही है, उससे ऊपर नहीं उठता है। तो यहां तक करने के बाद जो रिक्वायरमेंट है एग्जाम का वो तुम्हारा पूरा हो जाता है। इसके बाद अब तुमको सिर्फ प्रैक्टिस करना होगा स्पीड को बढ़ाने के लिए, जो पढ़े हो उसको बार बार रिकॉल करने के लिए, उसको इजीली अप्लाई कर पाने के लिए या प्रेशर में परफॉर्म कर पाने के लिए। लेकिन तुम्हारे कॉन्सेप्चुअल रिक्वायरमेंट्स को ये दोनों बुक पूरा कर देता है। जो लोग Engineering के हो उनका रिक्वायरमेंट इस दोनों बुक से कंप्लीट नहीं होता है। ये तुम्हारे लिए सिर्फ शुरुआती बुक है। इसके बाद तुमको इससे एक स्टैंडर्ड ऊपर का किताब और बनाना पड़ेगा, लेकिन उसके लिए अभी सही समय नहीं है। अभी पहले बेसिक्स पूरे सिलेबस को एक बार कवर कर लेना, स्पेशली इलेवेंथ के सिलेबस को एक बार कवर कर लेना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑनलाइन क्लास कभी भी क्लासरूम को सब्सटीट्यूट नहीं कर सकता है, लेकिन ऑनलाइन क्लास का मैक्सिमम बेनिफिट उठाना है तो ये बहुत जरूरी है कि तुम जब लेक्चर देख रहे हो तो तुम्हारे पास कॉपी कलम होना चाहिए। टाइम टू टाइम हम क्वेश्चन देते रहेंगे और उस क्वेश्चन को बनाकर ही तुम कॉन्सेप्ट सीखोगे। तो जैसे ही क्वेश्चन दिया जाता है, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को खुद से सोल्व करने का कोशिश करो और इसके बाद फिर सॉल्यूशन दे, देखो। ये बहुत जरूरी है, जब तक तुम खुद से ट्राई नहीं करोगे कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आएगा। सिर्फ प्रवचन सुन लेने से ज्ञान नहीं होता है, सब्जेक्ट सीखना है तो तुमको कागज पे कलम घसना पड़ेगा, तुमको क्वेश्चन खुद से बनाना पड़ेगा। इलेवेंथ के Physics में पहला chapter measurement dimensions and error है, पर अभी के समय उस चैप्टर को समझना डिफिकल्ट हो जाता है। इवन दो एग्जाम के लिए वो इंपॉर्टेंट है, पर हम लोग उसको बाद में बनाएंगे। स्टार्ट हम लोग Kinematics से करेंगे। Kinematics से तुम लोग ऑलरेडी अवेयर हो। Motion, uniform motion, uniformly accelerated motion, Newton's equation of motion, ये सारा टॉपिक तुम लोग नाइन्थ में पढ़ चुके हो। तो यहाँ स्टार्ट करने में तुमको दिक्कत कम होगा और एक बार जब तुम सब्जेक्ट के साथ कंफर्टेबल हो जाते हो, तुम्हारा पढ़ाई सही स्पीड पे चला आता है, तब तुम वापस चैप्टर वन पे जाके चैप्टर वन को पढ़ सकते हो। तो शुरुआत हम लोग करेंगे Kinematics से। Kinematics basically study of motion है, without going into its cause. Motion क्यों हो रहा है ये हमको जानने का जरूरत नहीं है। Motion क्यों होगा ये हम लोग डायनेमिक्स में पढ़ते हैं। Kinematics में हम लोग सिर्फ Motion और Motion के प्रॉपर्टी से कंसर्न होते हैं। Motion कैसा है, स्ट्रेट लाइन पे Motion है, कर्व पाथ पे Motion है, Circular Motion है, यूनिफॉर्म Motion है, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड Motion है, नॉन यूनिफॉर्म Motion है, और फिर उस Motion को एनालाइज कैसे करेंगे, ये सारा Kinematics का पार्ट है। हम लोग जब Kinematics पढ़ेंगे तो Circular Motion को हम लोग नहीं पढ़ेंगे, Circular Motion हम लोगों को आगे पढ़ना है। तो इवन दो Circular Motion Kinematics का पार्ट है, हम लोग उसको मैकेनिक्स के अंदर पढ़ेंगे। अब देखो, जो Kinematics का बेसिक है वो तुम नाइन्थ टेंथ में पढ़ चुके हो, स्पेशली नाइन्थ में। Motion हम लोग जानते हैं, Motion का डेफिनेशन हम लोग जानते हैं। तो Motion किसको कहेंगे? तो एक बेसिक डेफिनेशन है Motion का कि पहले हम लोग एक रेफरेंस डिफाइन करते हैं जिसके रेस्पेक्ट में हम लोग मेजरमेंट ले रहे होते हैं, और अगर उस रेफरेंस के रेस्पेक्ट में कोई भी बॉडी का पोजीशन टाइम के साथ चेंज हो रहा है, किसी भी पार्टिकल का पोजीशन अगर उस रेफरेंस के रेस्पेक्ट में टाइम के साथ चेंज हो रहा है, तो हम लोग कहते हैं कि वो पार्टिकल उस रेफरेंस के रेस्पेक्ट में Motion में है। Motion एब्सोल्यूट टर्म्स में एब्सर्ड है। ये क्वेश्चन मीनिंगलेस है कि हम Motion में हैं या नहीं है। जब तक ये नहीं बताया जाए कि हमको किसके रिस्पेक्ट में देखा जा रहा है, तब तक मेरा Motion में होना या ना होना मीनिंगलेस कॉन्सेप्ट है।
तो हम जब इस रूम में बैठे हुए हैं, इस रूम के रेस्पेक्ट में हम Motion में नहीं है, लेकिन रोड पे चल रहा है गाड़ी, अनफॉर्चुनेटली इस लॉकडाउन में कोई गाड़ी नहीं चल रहा है, लेकिन मान लो कि रोड पे कोई एक आदमी चल रहा है तो उसके रिस्पेक्ट में हम Motion में हैं और मेरे रिस्पेक्ट में वो Motion में है। सिमिलरली अगर हम लोग अर्थ के सेंटर को देखें तो अर्थ के सेंटर के रिस्पेक्ट में अर्थ रोटेट कर रहा है और तब अर्थ के साथ साथ हम भी रोटेट कर रहे हैं। 24 घंटा में अप्रोक्सीमेटली 40,000 किलोमीटर हम मूव कर रहे हैं। सिमिलरली सन के रिस्पेक्ट में अर्थ सन के चारों तरफ मूव कर रहा है तो अर्थ के साथ साथ हम भी मूव कर रहे हैं। तो अगर हमारा रेफरेंस सन है या अर्थ का सेंटर है तो हम Motion में हैं, या सड़क पे चलता हुआ आदमी रेफरेंस है तब भी हम Motion में हैं। अगर रेफरेंस ये रूम है तो हम Motion में नहीं है। सिंपल। तो पहला ये कि बिना रेफरेंस के मेंशन के Motion एक एब्सर्ड कॉन्सेप्ट है। जब भी Motion का बात किया हो ये जरूरी है कि किसके रिस्पेक्ट में बात किया जा रहा है ये क्लियर हो। वंस रेफरेंस डिफाइन हो गया या रेफरेंस क्लियर हो गया तो उस रेफरेंस के रिस्पेक्ट में अगर टाइम के साथ पार्टिकल का पोजीशन चेंज हो रहा है तो वो Motion में है, अगर चेंज नहीं हो रहा है तो रेस्ट में है। नेक्स्ट आइडिया है कि Motion को हम लोग मेजर कैसे करेंगे। तो Motion को मेजर करने के लिए हम लोग तीन अलग अलग क्वांटिटी उठाते हैं। पहला क्वांटिटी distance या displacement है, दूसरा क्वांटिटी स्पीड या वेलोसिटी है, तीसरा क्वांटिटी एक्सेलरेशन है। अब displacement और distance, अगेन नाइन्थ में तुम लोग जान रहे हो कि distance या displacement किसको कहते हैं, दोनों में जो डिफरेंस है उसको भी समझ रहे हो। सपोज करो एक पार्टिकल एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट मूव करता है, इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच में एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और उस स्ट्रेट लाइन का जो लेंथ है वो पार्टिकल का displacement बताता है। Displacement वेक्टर क्वांटिटी है तो वहां मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी आता है, पर अभी के लिए हम लोग इससे कंसर्न नहीं है। हम लोग जब वेक्टर पढ़ेंगे तब डायरेक्शन को, डायरेक्शन के बारे में ज्यादा सोचेंगे। अभी के लिए सिंपली इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन के बीच का जो शॉर्टेस्ट पाथ है या जो स्ट्रेट लाइन distance है उसको हम लोग displacement कहते हैं। जबकि distance जिस एक्चुअल पाथ पे ट्रेवल करके पार्टिकल इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन पे गया है उस पाथ का लेंथ होगा। अब यहां पे तुम ये आसानी से समझ सकते हो कि displacement हमेशा distance के बराबर या उससे छोटा होगा। कभी ऐसा नहीं हो सकता है कि displacement distance से बड़ा हो। तो distance और displacement में डिफरेंस को समझने के लिए हम लोग कुछ क्वेश्चन बनाते हैं। सपोज करो एक आदमी एक स्क्वायर पे मूव कर रहा है जिसका एज 10 मीटर है और एक चक्कर कंप्लीट करने में उसको एक मिनट समय लगता है। तो बता दो कि 30 सेकेंड में उसका distance और displacement कितना होगा।
पार्टिकल इस पोजीशन से स्टार्ट कर रहा है और एक मिनट में पूरा चक्कर कंप्लीट करता है तो 30 सेकेंड में वो half of the portion complete करेगा। तो बेसिकली इस डायगोनली अपोजिट पॉइंट पे होगा। अब distance निकालना है तो दोनों एज के लेंथ के सम के बराबर उसका distance होगा, जो बेसिकली 20 मीटर आएगा। और displacement निकालना है तो हम लोग इनिशियल पोजीशन को फाइनल पोजीशन से ज्वाइन करेंगे और दोनों के बीच में जो स्ट्रेट लाइन है उसका लेंथ हम लोग को displacement बताएगा। इस लेंथ को हम लोग पाइथागोरस थ्योरम से निकाल सकते हैं। ये लेंथ 10 रूट टू मीटर होगा। अब एक काम करो, सपोज करो टाइम जो है 20 सेकेंड है, तो अब distance और displacement कितना होगा? तो चूंकि 60 सेकेंड में ये पूरा एक चक्कर कंप्लीट करता है, 15 सेकेंड में ये एक एज को कवर करेगा। अब इसके पास 5 सेकेंड और टाइम है और अगले 15 सेकेंड में ये इस एज को भी ट्रेवल कर ले रहा है, इस एज को भी कवर कर ले रहा है। तो 5 सेकेंड में इसका वन थर्ड यानी दस बाई तीन मीटर ट्रेवल करेगा। तो टोटल distance 10 प्लस टेन बाई थ्री या फोर्टी बाई थ्री मीटर होगा। displacement के लिए हम लोग इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन को एक स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन करेंगे और इस लाइन का लेंथ निकालेंगे। इसको पाइथागोरस थ्योरम से निकाला जा सकता है। पाइथागोरस थ्योरम में अप्लाई करेंगे तो इसका value root under ten square plus ten by three whole square आएगा और इसको हम लोग फिर टेन को कॉमन ले लेते हैं और फिर इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तो ये ten into root under ten by three आएगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सपोज करो तुम अर्थ के इक्वेटर पे खड़े हो और अर्थ रोटेट कर रहा है, तो अगर तुम कुछ नहीं करते हो, 24 घंटे सिर्फ अपने जगह पे खड़े रहते हो, तो अर्थ के सेंटर के रेस्पेक्ट में तुम अर्थ का एक चक्कर लगा चुके होगे। तो अगर अर्थ का रेडियस आर है तो तुम two pi r distance travel कर चुके होगे, पर तुम जहां से चले थे वहीं पे वापस पहुंच गए हो तो तुम्हारा displacement जीरो होगा। सिंपल है। तो अब हमको ये बता दो कि अगर अर्थ का रेडियस आर है तो 12 घंटा में कितना distance और displacement होगा। ये क्वेश्चन काफी सिंपल है। अगर 24 घंटा में एक चक्कर पूरा होता है तो 12 घंटा में half of the circle complete होगा और तब distance सर्किल के सरकमफ्रेंस का हाफ यानी पाई इंटू आर हो जाएगा। और displacement के लिए इनिशियल पोजीशन से फाइनल पोजीशन को ज्वाइन करेंगे और ये जो distance है ये डायमीटर के बराबर है तो टू आर हो जाएगा। ठीक है, अब एक काम करो, अगर टाइम बारह घंटा नहीं छह घंटा है तब distance और displacement क्या होगा।
ये क्वेश्चन भी रिलेटिवली इजी है। छह घंटा में one fourth of the circle complete होगा, तो distance सर्कमफ्रेंस का वन फोर्थ यानी पाई आर बाई टू हो जाएगा। और displacement के लिए हम लोग इस इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन को स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन करेंगे। अब इस कॉर्ड का जो लेंथ है ये हम लोग को displacement बताएगा। कॉर्ड के लेंथ को हम लोग पाइथागोरस थ्योरम से आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि दोनों इनिशियल और फाइनल पोजीशन का जो रेडियस है वो एक दूसरे से 90 डिग्री एंगल पे होगा, तो ये आर रूट टू के बराबर हो जाएगा। अब चार घंटा में distance और displacement बता दो। तो चार घंटा में one six of the circle complete होगा। One six of the circle यानी एक सर्किल इंटायर कंप्लीट करने में 360 डिग्री एंगल ट्रेवल करता है, तो one six of the circle 60 degree angle होगा। तो ये जो distance है इस आर्क का लेंथ, ये इसके सरकमफ्रेंस का वन सिक्स या फिर पाई आर बाई थ्री हो जाएगा। displacement निकालना है तो इस कॉर्ड का लेंथ निकालना होगा। अब इस ट्रायंगल में तुम देख सकते हो कि दोनों रेडियस का लेंथ इक्वल है और उसके बीच में एंगल 60 डिग्री है, तो ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल हो जाएगा और तब displacement आर के बराबर होगा। फाइनली आठ घंटा में क्या distance और displacement होगा सो बता दो। आठ घंटा यानी 24 घंटा का वन थर्ड यानी one third of the circle traverse करेंगे। अब one third of the circle में है तो इसका आर्क का लेंथ सरकमफ्रेंस का वन थर्ड हो जाएगा, तो ये two pi r by three होगा distance. Displacement के लिए हम लोग को इस कॉर्ड का लेंथ निकालना होगा। अब हम लोग ये जानते हैं कि one third of the circle पे हम लोग गए हैं तो ये कॉर्ड सेंटर पे 120 डिग्री एंगल सबटेंड कर रहा है, तो कॉर्ड का लेंथ निकालना है। इस कॉर्ड के लेंथ को अलग अलग तरीका से निकाला जा सकता है। तुम कितना ज्योमेट्री जानते हो, कितना ट्रिग्नोमेट्री जानते हो, ये इस पे डिपेंड करता है। एक तरीका हो सकता है कि कॉर्ड को कॉर्ड के मिड पॉइंट को सेंटर से ज्वाइन करें। चूंकि एंगल 120 डिग्री बन रहा है तो ये मिड पॉइंट 60 डिग्री एंगल बनाएगा। और अब जो है सो इस ट्रायंगल में हम लोग ट्रिग्नोमेट्री लगा लें तो ये आर है, ये एंगल 60 डिग्री है, perpendicular by hypotenuse sine theta होता है, साइन 60 डिग्री रूट थ्री बाई टू होता है। तो इस कॉर्ड का कॉर्ड के हाफ पोर्शन का length r root three by two हो जाएगा, तो पूरा का पूरा कॉर्ड का लेंथ आर रूट थ्री के बराबर होगा और ये displacement होगा।
अब इस क्वेश्चन को ट्राई करो। सपोज करो एक सिलेंड्रिकल बिल्डिंग है जिसका रेडियस आर है और इस सिलेंड्रिकल बिल्डिंग के चारों तरफ एक सीढ़ी बना हुआ है जो उसी पॉइंट के ठीक ऊपर खत्म होता है जिस पॉइंट से स्टार्ट हुआ है। अब अगर तुम इस सिलेंड्रिकल इस सीढ़ी से नीचे से ऊपर जा रहे हो तो टोटल distance और displacement कितना होगा। तो सपोज करो ये अपना सिलेंड्रिकल बिल्डिंग है। अब यहां पेंसिल से चारों तरफ सीढ़ी बना हुआ है और देख सकते हो जिस पॉइंट से सीढ़ी स्टार्ट हो रहा है उसके ठीक ऊपर आकर सीढ़ी खत्म हो रहा है और इस सिलेंडर का रेडियस आर है और हाइट एच है। तो displacement तो देख सकते हो काफी सिंपल है, नीचे से ऊपर ये इनिशियल पोजीशन और ये फाइनल पोजीशन, तो टोटल displacement h होगा। distance के लिए हम लोग एक काम कर सकते हैं, इसको खोल देते हैं और इसको खोल देने के बाद अब जो पाथ है, जिस पाथ पे वो जा रहा है वो एक स्ट्रेट लाइन है। अब इस स्ट्रेट लाइन में ये जो पोर्शन है यहां से यहां, ये h के बराबर होगा और ये जो distance है यहां से यहां, ये distance सिलेंडर के सरकमफ्रेंस के बराबर होगा, यानी टू पाई आर. तो हम लोग अब इस लाइन का लेंथ निकाल देंगे, इस लाइन का लेंथ निकाल देंगे तो हम लोगों को टोटल displacement मिल जाएगा और टोटल distance मिल जाएगा। और लाइन का लेंथ पाइथागोरस थ्योरम से आसानी से निकाला जा सकता है, ये टू पाई आर और ये एच, तो root under two pi r whole square plus h square, ये distance होगा। एक और क्वेश्चन है जो काफी कॉमन है कि सपोज करो एक क्यूबिकल रूम है जिसका साइड ए है और एक चींटी रेंगता हुआ रूम के एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर पे जाता है। अब ये कॉर्नर बॉडी के डायगोनली अपोजिट कॉर्नर है, एक किसी एक फेस का डायगोनली अपोजिट नहीं, पूरे क्यूब का डायगोनली अपोजिट कॉर्नर है, एक कॉर्नर से अपोजिट कॉर्नर पे। तो बताना ये है कि चींटी का displacement क्या होगा और उसको इस पॉइंट से उस पॉइंट तक जाने में मिनिमम कितना distance ट्रेवल करना पड़ेगा।
तो displacement यहां भी काफी आसान है। डायगोनल, एक क्यूब के डायगोनल का length root under a square plus a square plus a square यानी ए रूट थ्री के बराबर होगा। पर मिनिमम distance कितना होगा? तुम लोगों से बहुत लोग ए रूट थ्री कह रहे होगे, लेकिन वो मिनिमम distance नहीं है। चींटी है वो रेंगता हुआ जाएगा, उड़ के नहीं जा सकता, तो डायगोनल के अलोंग नहीं जा पाएगा, उसको सरफेस पे मूव करते हुए जाना है। तुम लोगों से काफी लोग a root two plus a लाए होगे, जिसमें ये एज्यूम कर लिए होगे कि वो फ्लोर में डायगोनली ट्रेवल करता है और फिर एक एज पे ऊपर की तरफ चढ़ता है, पर इससे भी एक छोटा पाथ एग्जिस्ट करता है। उस छोटा पाथ को निकालने के लिए एक काम करो, इस क्यूबिकल रूम के एक वॉल को सीधा कर दो, और जब उस वॉल को सीधा कर दोगे तो देखोगे कि तुम्हारे पास एक फ्लैट सरफेस आ गया है जिसके एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर पे चींटी जा रहा है। अब इस रेक्टेंगल का एक साइड ए होगा और दूसरा साइड टू ए होगा, तो total distance root under a square plus four a square यानी रूट फाइव ए के बराबर होगा। इस लेक्चर में बस इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग Motion इन वन डायमेंशन पे आएंगे, जहां पे distance, वेलोसिटी, एवरेज वेलोसिटी ये सब सीखेंगे और उससे रिलेटेड इंटरेस्टिंग क्वेश्चन सब बनाएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।
इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। इस तरह के और वीडियोस देखने के लिए स्क्रीन पर दिए हुए प्लेलिस्ट और वीडियो पर क्लिक करें। नए अपडेट्स के लिए हमें फेसबुक पर लाइक करें, ट्विटर पर फॉलो करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।